नमस्कार, silk TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ विकास कुमार। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। सबसे पहले नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस पर।
Headlines sponsored by Bhagalpur City Developers.
Tilka Manjhi Bhagalpur university hostel में अवैध रूप से रह रहे छात्रों को जिला प्रशासन ने कराया खाली। विरोध में छात्र राजद ने कुलपति का किया घेराव। डी आर डी ए सभागार में राजस्व वसूली को लेकर हुई बैठक, ए डी एम ने अंचलाधिकारियों को लक्ष्य पूरा करने का दिया निर्देश। sanhola में प्रेमी के साथ मिलकर पत्नी ने की पति की हत्या, पुलिस ने घर से किया शव बरामद। sultanganj में नगर परिषद भवन का हुआ शिलान्यास, आधुनिक सुविधाओं से होगा लैस। और आनंदराम ढांडनिया स्कूल में दो दिवसीय क्षेत्रीय खेल समारोह का हुआ शुभारंभ, बिहार झारखंड के कई स्कूलों के प्रतिभागियों ने लिया हिस्सा। और अब खबरें विस्तार से। तिलका मांझी bhagalpur विश्वविद्यालय के पी जी छात्रावास में रह रहे एक दर्जन से अधिक छात्र छात्राओं को जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन की मदद से खाली करा दिया गया। दंडाधिकारी मनोज कुमार, आशुतोष झा, अर्चना भारती और नाथनगर सी ओ राजेश कुमार की मौजूदगी में बंद कमरों का ताला तोड़ा गया। हॉस्टल अधीक्षक की निगरानी में सभी सामानों की सूची बनाई गई और छात्रावास में विश्वविद्यालय का ताला लगाया गया। महिला एवं पुलिस बलों के साथ विश्वविद्यालय थाना अध्यक्ष संजय सत्यार्थी, एस आई अरुण कुमार सिंह छात्रों को समझाते दिखे। वहीं हॉस्टल खाली कराए जाने के विरोध में छात्र संघ एवं छात्र राजद ने टी एम यू के प्रभारी कुलपति प्रोफेसर लीला चंद्र साहा के चैम्बर में जमकर हंगामा करते हुए पुलिस प्रशासन द्वारा चलाए जा रहे अभियान को रोकने की मांग की। राजद के दिलीप कुमार और छात्र संघ के प्रतिनिधियों से विश्वविद्यालय के अधिकारियों की कई घंटों तक कहासुनी होती रही। छात्र राजद के कार्यकर्ताओं ने डी एस डब्ल्यू डॉक्टर योगेंद्र महतो की बर्खास्तगी की मांग करते हुए कई आरोप लगाए। वहीं कुलपति कक्ष में डी एस डब्ल्यू के पहुंचते ही एक बार फिर से छात्रों और अधिकारियों के बीच तीखी नोकझोंक शुरू हो गई और छात्रों ने आंदोलन की चेतावनी दी। छात्र राजद का कहना था कि हॉस्टल में सभी छात्र वैध रूप से रह रहे हैं, जबकि विश्वविद्यालय प्रशासन ने गलत सूची तैयार की है। वहीं डी एस डब्ल्यू डॉक्टर योगेंद्र महतो ने कहा कि छात्र अगर वैधता प्रमाण पत्र दिखाते हैं तो हॉस्टल खाली नहीं कराया जाएगा। मौके पर प्रति कुलपति professor Ramyatan Prasad, proctor professor Vilakshan Ravidas, F A Padamkant Jha, परीक्षा नियंत्रक professor Arun Kumar Singh, professor Saroj Kumar, doctor Rajesh Tiwari मौजूद थे।
हॉस्टल में कुछ छात्र हॉस्टल में जो छात्र अवैध रह रहे थे, जिला प्रशासन ने उसको खाली करने का आज प्रयास किया। उसमें छात्र लोग वही हॉस्टल के सब आए थे। उन लोगों ने दस दिन का समय मांगा कि दस दिन का समय दीजिए, हम स्वतः जो अवैध हैं वो खाली कर देंगे। जो जेन्युइन है, हमने कहा अगर जेन्युइन है तो उसको कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अवैध छात्रों को हर हाल में हॉस्टल खाली करना पड़ेगा। इन लोगों का कहना था कि मुझे दस दिन का समय दीजिए, हम स्वतः खाली कर देंगे। सो हम लोगों ने उनका उनके ये डिमांड को मान लिया कि ठीक है, दस दिन में आप स्वतः खाली कर दें। और उसमें छात्र राजद के नेता दिलीप यादव जी ने कहा कि हम खाली करवा देंगे दस दिनों में, मेरी जिम्मेवारी है।
तो क्या लगता है सर, जो बारह लड़कों का लिस्ट था वो उसमें कहीं कोई गड़बड़ी है क्या?
जो लड़के अवैध हैं, जो इसको कि लीगल नहीं है, वो सब में गड़बड़ी है, इसलिए तो हम लोगों ने दिया था। अगर उसमें कोई सही पाए जाएंगे तो उनको हम लोगों को अवैध, अगर अवैध हैं तो उनको खाली करना पड़ेगा बस।
तो बारह का जो लिस्ट दिया गया है सर, तो टोटल तो अवैध ही थे ना?
हाँ, लेकिन उन लोगों का कहना है कि इसमें एक दो लड़के हैं जिसका कि नामांकन हो चुका है, एडमिशन रसीद है। उन्होंने कहा, हमने उनको कहा कि आप आके आइए, मिलाइए, जांच करिए, अगर अवैध हैं तो खाली करना पड़ेगा।
देखिए, विश्वविद्यालय प्रशासन कुछ दिन पहले अवैध सूची जारी किए थे हॉस्टल में, लगभग उसमें सत्तर से साठ से सत्तर लड़का का था, जिसमें कि हंड्रेड परसेंट लड़का खाली कर दिया, एक आध को छोड़ के। अब विश्वविद्यालय के पास तो कोई दूसरा मुद्दा बचा नहीं है पेपरबाजी करने के लिए। जो लड़का वैध है, मान के चलिए पीजी वन में जिसका पीजी फोर का रसीद कटा है, पीजी वन में रह रहा है, वो तो अनलीगल नहीं हुआ, उसको हॉस्टल ट्रांसफर करने की बात है। तो विश्वविद्यालय प्रशासन ऐसे छात्रों का बारह छात्रों का सूची जो है परसों जारी किया है जो अनलीगल अवैध है।
bhagalpur डी आर डी ए सभागार में सोमवार को आंतरिक संसाधन एवं राजस्व संबंधी बैठक ए डी एम राजेश कुमार झा राजा की अध्यक्षता में आयोजित की गई। ए डी एम ने सभी अंचलाधिकारी से राजस्व वसूली, दाखिल खारिज और म्यूटेशन के प्रगति की जानकारी ली, जिसमें तय लक्ष्य की प्राप्ति नहीं होने पर ए डी एम ने सबौर, sultanganj, गोराडी, kahalgaon एवं sanhola के सी ओ को फटकार लगाई और अगले एक सप्ताह के अंदर राजस्व वसूली लक्ष्य पूरा करने का निर्देश दिया। साथ ही ए डी एम ने कहा कि यदि एक सप्ताह में लक्ष्य पूरा नहीं हुआ तो कार्रवाई के लिए तैयार रहें। इसके अलावा ए डी एम ने सभी अंचलाधिकारियों को लगान वसूली, दाखिल खारिज के कार्य में तेजी लाने का निर्देश दिया। बैठक में सदर S D O Ashish Narayan, Kahalgaon S D O, Naugachia S D O, D P R O Bindusar Mandal समेत कई पदाधिकारी, सी ओ एवं राजस्व कर्मी मौजूद थे। bhagalpur के sanhola थाना क्षेत्र बड़ी रामासी गांव में महिला ने प्रेमी के साथ मिलकर पति की हत्या कर दी और शव को अपने ही घर में दफना दिया। मृतक का नाम केलूदास है। दरअसल पिछले तीन दिनों से केलूदास लापता था और परिवार वालों के द्वारा काफी खोजबीन के बाद भी कुछ पता नहीं चला। मामले को लेकर मृतक केलूदास की पत्नी सरिता देवी ने खुद ही sanhola थाने में गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई थी। सोमवार को जब शव से दुर्गंध आने लगा तो ग्रामीणों ने इसकी सूचना पुलिस को दी।
जिसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने केलूदास के घर से ही उसका शव बरामद किया। ग्रामीणों का कहना है कि सरिता देवी के कई लोगों के साथ अवैध संबंध हैं और अपनी प्रेमी के साथ मिलकर पति केलूदास की हत्या की है। फिलहाल पुलिस ने मृतक की पत्नी को गिरफ्तार कर मामले की छानबीन में जुट गई है। bhagalpur के sultanganj प्रखंड कार्यालय परिसर में नगर विकास एवं आवास विकास बिहार सरकार द्वारा बनने वाले नगर सरकार भवन का शिलान्यास सोमवार को किया गया। सभापति मनीष कुमार, कार्यपालक पदाधिकारी सुमित्रा नंदन एवं बीडीओ प्रभात रंजन ने संयुक्त रूप से भवन निर्माण का शिलान्यास किया। इस दौरान भवन निर्माण संवेदक संजय मिश्रा एवं ओम प्रकाश तिवारी ने कहा कि विभाग की ओर से तीन मंजिल नगर परिषद भवन तैयार किया जाना है और इसकी विधिवत शुरुआत कर दी गई है। इस अवसर पर पूर्व सभापति दयावती देवी, वार्ड पार्षद रामायण शरण, थानाध्यक्ष रामप्रीत कुमार, शेखर सुमन, मुकेश कुमार समेत कई वार्ड पार्षद एवं नगर परिषद के कर्मचारी मौजूद थे। bhagalpur के आनंदराम ढांढनिया सरस्वती विद्या मंदिर में सोमवार को दो दिवसीय बत्तीसवां क्षेत्रीय खेलकूद समारोह का आयोजन किया गया। समारोह का उद्घाटन क्षेत्रीय शारीरिक शिक्षा प्रमुख ब्रह्मदेव प्रसाद, प्रांतीय शारीरिक शिक्षा प्रमुख फणीश्वरनाथ, विद्यालय सचिव प्रोफेसर शैलेश्वर प्रसाद, विभाग प्रमुख बजरंगी प्रसाद एवं प्रधानाचार्य मनोज कुमार मिश्र ने संयुक्त रूप से दीप प्रज्वलित कर किया। विद्या भारती उत्तर पूर्व क्षेत्र द्वारा आयोजित खेलकूद प्रतियोगिता में बिहार झारखंड के विद्या मंदिरों से आए एक सौ पचास प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया। इस दौरान विभिन्न स्कूलों से आए छात्र छात्राओं ने शतरंज, टेबल टेनिस एवं बैडमिंटन टूर्नामेंट में अपना जौहर दिखाया। मौके पर उप प्रधानाचार्य रविशंकर पांडे, पंकज उपाध्याय समेत दर्जनों शिक्षक शिक्षिका और काफी संख्या में छात्र छात्रा मौजूद थे। रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, आप बने रहिए silk TV के साथ।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं SILK TV. झारखंड में बाइक चोरी की आशंका पर तबरेज अंसारी की हत्या के विरोध में सोमवार को अल्पसंख्यक समुदाय की ओर से धोरैया प्रखंड कार्यालय में धरना प्रदर्शन किया गया। लोगों ने जिला परिषद सदस्य रफीक आलम के नेतृत्व में केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की और झारखंड के मुख्यमंत्री रघुवर दास से इस्तीफा की मांग की। प्रदर्शनकारियों ने कहा कि इस घटना की जितनी भी निंदा की जाए कम है। सरकार दोषियों को राजनीतिक संरक्षण दे रही है। धरना के बाद एक प्रतिनिधिमंडल ने video से मिलकर राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन सौंपा, जिसमें मॉब लिंचिंग के शिकार तबरेज के आश्रितों को सहायता राशि और नौकरी की मांग की। इस अवसर पर पूर्व जिला परिषद बीबी हाजरा खातून, अब्दुल जब्बार अंसारी, रुस्तम अंसारी, महताब आलम समेत काफी संख्या में अल्पसंख्यक समुदाय के लोग मौजूद थे। bhagalpur समाहरणालय मुख्य द्वार के समीप सोमवार को विभिन्न जन समस्याओं को लेकर भारतीय पार्टी लोकतांत्रिक की ओर से एक दिवसीय सत्याग्रह कार्यक्रम का आयोजन किया गया। सत्याग्रह के दौरान पार्टी के पदाधिकारियों एवं सदस्यों ने मुजफ्फरपुर समेत बिहार के कई जिलों में चमकी बुखार से बच्चों की मौत के बावजूद सरकार द्वारा पर्याप्त व्यवस्था नहीं करने, bhagalpur के शहरी क्षेत्र में यातायात की समस्या से हो रही परेशानी और लगातार बढ़ रहे पेयजल संकट के खिलाफ शांतिपूर्ण धरना दिया। इसके अलावा श्रावणी मेले को लेकर कांवरियों को मूलभूत सुविधा मुहैया कराने, भोलानाथ पुल के समीप जल जमाव की समस्या का अस्थायी निराकरण करने, शहर में चल रहे अवैध बूचड़खानों को बंद करने एवं मुख्यमंत्री ग्रामीण पेयजल योजना विभिन्न प्रखंडों में हो रही गड़बड़ी के खिलाफ कार्रवाई की मांग की। पार्टी के प्रतिनिधि मंडल ने जिलाधिकारी कार्यालय के माध्यम से बिहार के राज्यपाल के नाम शहर की तमाम जनसमस्याओं का ज्ञापन सौंपा। इस अवसर पर वी पी एल के राष्ट्रीय अध्यक्ष अधिवक्ता सुनील कुमार, राष्ट्रीय संयोजक बबलू सिंह, संजय कुमार, संदीप कुमार, मोहम्मद गौस आलम समेत कई लोग मौजूद थे। बिहार में शराबबंदी के बावजूद न तो शराब का कारोबार रुक रहा है और न ही शराबियों की संख्या में कमी आ रही है। रविवार की शाम bhagalpur के करोड़ी बाजार इलाके में रवि कुमार दास नामक युवक शराब के नशे में बीच सड़क पर अचेत अवस्था में गिर गया। स्थानीय लोगों ने युवक को सड़क से किनारे कर परिजनों को सूचना दी। वहीं करोड़ी बाजार के लोगों का कहना है कि इलाके में चोरी छिपे शराब का अवैध कारोबार होता है, लेकिन पुलिस कार्रवाई के नाम पर सिर्फ खानापूर्ति करती है। मधुसूदनपुर थाना क्षेत्र बिहारीपुर में देर रात बारातियों ने जमकर हंगामा करते हुए ग्रामीणों से मारपीट की।
शराब के नशे में बराती युवक ने ग्रामीणों से मारपीट करते हुए अभद्र भाषा का प्रयोग किया। युवक को हंगामा करता देख ग्रामीण ने पुलिस को सूचना दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने युवक को हिरासत में लेकर ब्रेथ एनालाइजर मशीन से जांच की तो शराब पीने की पुष्टि हुई। युवक की पहचान बकिया डुमर फलका थाना कटिहार के सुबोध मंडल के रूप में हुई है। वहीं शराब पीने की पुष्टि होने के बाद पुलिस ने युवक को जेल भेज दिया है। और अंत में चलते चलते एक बार फिर नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस पर।
Headlines sponsored by Bhagalpur City Developers.
Tilka Manjhi Bhagalpur university hostel में अवैध रूप से रह रहे छात्रों को जिला प्रशासन ने कराया खाली। विरोध में छात्र राजद ने कुलपति का किया घेराव। डी आर डी ए सभागार में राजस्व वसूली को लेकर हुई बैठक। ए डी एम ने अंचलाधिकारियों को लक्ष्य पूरा करने का दिया निर्देश। sanhola में प्रेमी के साथ मिलकर पत्नी ने की पति की हत्या, पुलिस ने घर से किया शव बरामद। sultanganj में नगर परिषद भवन का हुआ शिलान्यास, आधुनिक सुविधाओं से होगा लैस। और आनंदराम ढांडनिया स्कूल में दो दिवसीय क्षेत्रीय खेल समारोह का हुआ शुभारंभ। बिहार झारखंड के कई स्कूलों के प्रतिभागियों ने लिया हिस्सा। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप बने रहिए silk TV के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।